उत्तर प्रदेश के प्राथमिक स्कूलों में 31 दिसंबर 2022 से 14 जनवरी 2023 तक सर्दियों का अवकाश होना है, लेकिन अभी से ही यहाँ पर बहुत सारे ज़िलों में अवकाश घोषित कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हम ऑफिशियल नोटिस के तौर पर आपसे बात कर रहे हैं। आप देख सकते हैं मेरठ जिला विद्यालय निरीक्षक का ये ऑफिशियल नोटिस है, जहाँ पर बताया गया है कि एक से बारह तक के सभी जो विद्यालय हैं वो यहाँ पर उनके समय में बदलाव किया गया है। साथ में ये भी बताया गया है कि एक जनवरी 2023 तक यहाँ पर अवकाश भी घोषित किया जाता है। ठंड के कारण ये अवकाश घोषित किया जा रहा है क्योंकि शीतलहर चल रही है, कोहरा है। वहीं पर जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बागपत का भी ये नोटिस है। ये देख रहे हैं छब्बीस बारह आज का ही नोटिस है, जहां पर जानकारी दिया गया है कि सत्ताईस बारह दो हज़ार बाईस से सात एक दो हज़ार तेईस तक अवकाश घोषित यहाँ पर किया गया है। तो लगातार आप यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। और इसके बाद फिर ये देखिए अवकाश तो रहना ही रहना है। तो कुल मिलाकर सत्ताईस बारह दो हज़ार बाईस से चौदह एक दो हज़ार तेईस तक ही समस्त परिषदीय प्राथमिक, उच्च परिषदीय प्राथमिक जितने विद्यालय हैं वो बंद रहेंगे। इसके अलावा दोस्तों कासगंज का नोटिस है ये, जो कि छब्बीस बारह का है। यहाँ पर भी आप देखेंगे सत्ताईस एवं अट्ठाईस तारीख को अवकाश घोषित किया गया है। फिर ये नोटिस हापुड़ का है, ये भी छब्बीस बारह का है। यहाँ पर भी अवकाश घोषित किया गया है। समस्त प्राथमिक विद्यालयों में अवकाश रहेगा, कड़ाई से उसका पालन किया जाए। इसके अलावा अलीगढ़ का भी नोटिस आज छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस को जारी हुआ है, जहां पर सत्ताईस एवं अट्ठाईस तारीख को अवकाश घोषित किया गया है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के अन्य विभिन्न जिलों में भी दोस्तों इसी तरह के नोटिस जारी किए गए हैं, जहां पर अवकाश घोषित किया गया है। कहीं-कहीं पर चौदह जनवरी तक सीधे अवकाश है, कहीं-कहीं पर अट्ठाईस तारीख तक और कहीं पर उनतीस तारीख तक अवकाश घोषित किया गया है। तो आगे की हर लेटेस्ट नोटिस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें।